आज Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर अपने सभी गणित, रसायन विज्ञान, भौतिक विज्ञान और जीव विज्ञान के डाउट्स का करो सफाया। बस प्रश्न की फोटो खींचो, एक ही प्रश्न को क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। अभी डाउनलोड करें।
अभिकथन में दिया है कि जब कोई पिंड ऋणावेश को तब हासिल करता है तो इसका द्रव्यमान घट जाता है और तर्क दिया है कि कोई पिंड ऋणावेश को तब हासिल करता है जब यह इलेक्ट्रॉन खो देता है। तो दोस्तों, दिए गए प्रश्न में हमको अभिकथन और तर्क का सत्यापन करना है, बताना है कि दोनों में से कौन सा सत्य है अथवा असत्य है, ठीक है। अगर यदि दोनों ही सत्य हो गए तो ये भी बताना है कि क्या तर्क जो है वो अभिकथन की व्याख्या सही करता है अथवा नहीं करता है। उस हिसाब से हम बता पाएंगे कि दिए गए विकल्पों में से कौन सा विकल्प सही है और कौन सा विकल्प गलत है, ठीक। तो अभिकथन की ओर दोबारा चलते कहा गया है कि जब कोई पिंड ऋण आवेश को हासिल करता है तो इसका द्रव्यमान घट जाता है। हमको सबको पता है कि आवेश दो प्रकार का होता है, एक होता है धन आवेश, एक होता है ऋण आवेश। धन आवेश जो होता है वो प्रोटॉनों में पाया जाता है, ठीक है, और ऋण आवेश जो होता है वो इलेक्ट्रॉन में पाया जाता है, ठीक। तो दोस्तों प्रोटॉन तो नाभिक पे रहते हैं न्यूट्रॉन के साथ, ठीक है, प्रोटॉन जो है वो नाभिक पे रहते हैं, इलेक्ट्रॉन जो है वो गति करते रहते हैं कक्षा पे, ठीक है। अब बाहरी कक्षा के इलेक्ट्रॉन जो है, जो सहसंयोजी बंध में नहीं बंधे हुए हैं, मुक्त इलेक्ट्रॉन, ये क्या होते हैं, जो इलेक्ट्रॉन है वो गति करते हैं और आवेशित करते हैं किसी पिंड को। तो किसी पिंड को हमको आवेशित करना है, कोई पिंड निरावेशित है, ठीक है, अर्थात वो पिंड उदासीन है, उदासीन है अर्थात वहां पे उपस्थित इलेक्ट्रॉनों की संख्या बराबर वहां पे उपस्थित प्रोटॉनों की संख्या, ठीक है। यहाँ इलेक्ट्रॉन जितने हैं उतने ही यहाँ पर क्या है, प्रोटॉन भी है, ठीक, तभी जाकर इसका कुल आवेश जो है वो क्या हो रहा है, शून्य हो रहा है। लेकिन इसके आवेश को ऋणावेशित करना है तो हमको यहाँ से प्रोटॉन का मान जो है वो घटाना पड़ेगा या फिर इलेक्ट्रॉन का मान बढ़ाना पड़ेगा। तो प्रोटॉन के मान को घटाने के लिए हमको प्रोटॉन को बाहर निकालना पड़ेगा, लेकिन ये तो संभव है ही नहीं, हम प्रोटॉन को हिला भी नहीं सकते, ठीक। हम केवल यहाँ इलेक्ट्रॉन का मान बढ़ा सकते हैं। तो यहाँ से क्या करेंगे, हम इलेक्ट्रॉन देंगे, और इलेक्ट्रॉन देंगे दोस्तों तो इलेक्ट्रॉन का कुछ ना कुछ तो द्रव्यमान रहता ही है, ठीक है। तो यहाँ पर जितनी संख्या में हमने इलेक्ट्रॉन दे दिया, मान लेते हैं कि हमने एन डैश संख्या में इलेक्ट्रॉन दे दिया, तो इसका द्रव्यमान पहले था एम इस पिंड का, ठीक है। हमने जो इलेक्ट्रॉन दिया उसका द्रव्यमान योग हो जाएगा, तो एन डैश संख्या में हमने इलेक्ट्रॉन दे दिया तो प्रत्येक इलेक्ट्रॉन का द्रव्यमान जो है उसका एन डैश से गुना करेंगे। तो इस तरीके से हम देख रहे हैं कि नया द्रव्यमान जो है पिंड का वो पुराने द्रव्यमान से इलेक्ट्रॉनों की संख्या का अगर मैं गुना कर दूं प्रत्येक इलेक्ट्रॉन के द्रव्यमान में तो उतना मान बढ़ा लिया है, ठीक है, अर्थात द्रव्यमान बढ़ गया है। तो जब कोई पिंड ऋण आवेश को हासिल करता है तो इसका द्रव्यमान घट जाता है दिया है, ये गलत है क्योंकि इसका द्रव्यमान बढ़ रहा है, ठीक है, इलेक्ट्रॉनों का भी द्रव्यमान होता है। तर्क में दिया है कि पिंड ऋण आवेश को तब हासिल करता है जब वह इलेक्ट्रॉन खो देता है। तो दोस्तों यदि इसमें से इलेक्ट्रॉन मैं बाहर निकाल दूं तो इसमें ऋण आवेश की संख्या जो है वो कम हो जाएगी और धनावेश की संख्या जो है वो उतनी ही रहेगी, फिर भी ऋण आवेश के सापेक्ष अधिक हो जाएगी, ठीक है। तो ये धनावेशित हो जाएगा, मतलब इसमें यदि इलेक्ट्रॉन मैं निकाल दूं तो ये पिंड धनावेशित हो जाएगा, इलेक्ट्रॉन डाल दूं तो ऋणावेशित हो जाएगा। तो इलेक्ट्रॉन ये खो दे मतलब क्या है कि इलेक्ट्रॉन इसमें से निकल जा रहा है, और इलेक्ट्रॉन निकल जा रहा है अर्थात क्या है कि प्रोटॉन उतने ही है लेकिन इलेक्ट्रॉन कम हो जा रहा है। तो फलस्वरूप इसमें नकारात्मक जो है या फिर ऋणात्मकता जो है वो कम हो जा रही है धनात्मकता के सापेक्ष। तो इसका कुल आवेश निकाले तो वो हमको धनात्मक प्राप्त हो जाएगा इलेक्ट्रॉन निकालने पर प्रोटॉन से कुछ छेड़छाड़ ना करने के बावजूद भी, ठीक है। तो इस तरीके से जब ऋणावेश को हासिल करता है तो इलेक्ट्रॉन खो देता है कहा गया, ये गलत है। ऋणावेश को हासिल करता है तो इलेक्ट्रॉन इसको देना पड़ता है, खोता नहीं है। और इलेक्ट्रॉन खो देता है तो ऋणावेश को हासिल नहीं करता, धन आवेश को हासिल करता है, ठीक है, ऋणावेश को नहीं। तो इस तरीके से हम कहेंगे कि अभिकथन तर्क दोनों गलत है, जो विकल्प क्रमांक डी पे दिया है, अतः विकल्प डी दिए गए प्रश्न का सही उत्तर है दोस्तों। धन्यवाद।
कक्षा छठी से बारहवीं से लेकर NEET, IIT, JEE वो एडवांस के लेवल तक एक करोड़ से ज्यादा छात्रों का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp करें अपने सारे डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।